Hello friends, welcome to the channel. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि कैसे हम kalanchoe की care कर सकते हैं। तो kalanchoe एक काफ़ी सुंदर सकुलेंट फैमिली का फ्लावरिंग प्लांट है और ये प्लांट जो आप अभी देख रहे हैं ये Desi kalanchoe है। एक हाइब्रिड kalanchoe भी आता है और उसमें काफ़ी सारे जो है कलर्स भी आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जैसे कि पिंक, रेड, ऑरेंज, येलो, बहुत सारे कलर्स में वो आता है। और ये मेरे पास जो है ये देसी वैरायटी है और ये काफ़ी ज़्यादा हार्डी वैरायटी होती है और इसमें आपको यही कलर देखने को ज़्यादा मिलेगा, रेड कलर। एक थोड़ा ऑरेंजिश टाइप का भी आता है, लेकिन जो मोस्ट कॉमन है वो यही प्लांट आपको हर नर्सरी में देखने को मिलेगा। और ये काफ़ी ज़्यादा हार्डी है और ये बिल्कुल समर को टॉलरेट कर सकता है, तो आप समर्स में इस प्लांट को लगा सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसको लगा कैसे सकते हैं, तो लगाने के लिए हम चाहे तो इसे नर्सरी से भी ला सकते हैं। जैसे मैं ये प्लांट जो है नर्सरी से लेकर के आई थी और ये मैं बारिश के टाइम में जुलाई और अगस्त में लाई थी और अभी इसमें जो है फ्लावरिंग शुरू हुई है। या फिर आप चाहें तो इसे कटिंग्स के थ्रू भी लगा सकते हैं। कटिंग्स के थ्रू ये काफ़ी आसानी तरीके से लग जाता है। जो हाइब्रिड वाली वैरायटी आती है वो थोड़ा टाइम लेता है, कटिंग्स उसकी जल्दी नहीं लगती है, लेकिन ये जो वैरायटी है काफ़ी जल्दी है जो कटिंग्स के थ्रू हम लगा सकते हैं और अपने मल्टीपल प्लांट्स जो है रेडी कर सकते हैं। और नेक्स्ट जो चीज़ है इस प्लांट के लिए वो है इसके लिए कैसा हमें गमला लेना चाहिए। तो गमला हमें नौ इंच तक का लेना चाहिए। नौ इंच तक के गमले में ये काफ़ी अच्छे से सर्वाइव करता है। ज़्यादा बड़े गमले में भी हम ग्रो कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा आप बड़े गमले में ना ही ग्रो करें तो वो अच्छा रहेगा। नौ इंच का गमला जो है इसके लिए परफेक्ट साइज़ है। और जैसा कि मैंने कहा कि ये सकुलेंट फैमिली का प्लांट है, तो इसकी जो आप पत्तियां देख रहे होंगे, ये जो पत्ती है इसके ये इसकी जो पत्ती है वो काफ़ी थिक आपको दिख रही होगी। काफ़ी जो है इसकी जो लीव्स है वो थिक है और इसमें जो है पानी स्टोर रहता है। तो क्योंकि इसके लीव्स में जो है पानी स्टोर रहता है तो हमें इसे पानी भी बिल्कुल चेक करके कम देना है। अगर हम इसमें ज़्यादा ओवर वाटरिंग करते हैं तो ये प्लांट को जो है ख़राब होने का डर रहता है। तो इसलिए जब इसके ऊपर की जो मिट्टी है वो हल्की हल्की सी सूख जाए तभी हम इसमें पानी देंगे। और इस प्लांट को लगाने के लिए हमें सॉइल मिक्सचर काफ़ी वेल ड्रेन चाहिए, क्योंकि ये सकुलेंट फैमिली का है। तो वेल ड्रेन सॉइल के लिए हमें लेना होगा फोर्टी परसेंट जो है इसमें मैंने सैंड लिया है, फोर्टी परसेंट में सॉइल लिया है और ट्वेंटी परसेंट जो है इसमें कंपोस्ट लिया है। इसमें कंपोस्ट जो है बहुत ही कम लगता है, ना के बराबर भी अगर हम कंपोस्ट रखते हैं तब भी इसमें जो है काफ़ी अच्छे से जो है फ्लावरिंग होती है। और फ्लावरिंग के लिए इस प्लांट को जो है लंबी रात बहुत ही अच्छी लगती है। ब्राइट सनलाइट तो इसे चाहिए ही चाहिए, लेकिन जो लंबी रात जब जैसे कि ठंड में होता है, जब सुबह में बहुत अच्छी सी धूप भी निकलती है और जो रात होती है वो लंबी होती है, तो उस तरीके का इसको क्लाइमेट चाहिए होता है, वेदर चाहिए होता है, तभी अच्छे से जो है फ्लावरिंग कर पाता है।
और फर्टिलाइजिंग के लिए आप हर दस दिन में, जैसे कि अभी फ्लावरिंग का टाइम इसमें आ गया है विंटर्स में तो इसमें जो है आप हर दस दिन में मस्टर्ड केक वाला लिक्विड फर्टिलाइज़र जो है वो यूज़ कर सकते हैं। उससे ये काफ़ी अच्छे से जो है इसमें फ्लावरिंग होती है। और आप चाहें तो कोई दूसरा भी लिक्विड फर्टिलाइज़र यूज़ कर सकते हैं, जैसे गोबर का जो लिक्विड फर्टिलाइज़र हम बनाते हैं वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। कोई भी लिक्विड फर्टिलाइज़र हम इसमें यूज़ कर सकते हैं। और ये प्लांट जो है वो जैसे मैंने कहा ये देसी वैरायटी है तो देसी वैरायटी जो है गर्मी में भी सर्वाइव कर जाता है, गर्मी में भी फ्लावरिंग हो जाती है। होगी लेकिन थोड़ी कम होती है, लेकिन जो हाइब्रिड वाली वैरायटी होती है उसमें जो है वो गर्मी में जहाँ पे बहुत ही अच्छा टेम्परेचर रहता है, तीस या पैंतीस डिग्री तक जाता है, वहाँ तो बच जाता है, लेकिन हमारे यहाँ पे जैसे कि फोर्टी डिग्री से भी ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है। तो ऐसी जगह पे जो हाइब्रिड वाले kalanchoe नहीं बच पाते हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी अगर आप ज़्यादा गर्मी वाले जगह पे रख, रहते हैं तो आप जो है देसी वैरायटी का ही kalanchoe लगाएँ, ताकि इसमें जो है अच्छे से गर्मी में भी फ्लावरिंग होगी और विंटर्स में तो होती ही होती है। तो इस तरीके से आप kalanchoe की care कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।